टाइम था 2 नवंबर 2023 का, जब यूपी के बागपत के एक गांव में सुबह सुबह लोग उठते हैं, घूमने फिरने के लिए घर से बाहर निकलते हैं और जब वो लोग घूमते घूमते गांव से थोड़ी दूर आते हैं तो उन्होंने देखा कि उनके गांव के शमशान घाट के बाहर एक बैग में आग लगी हुई है। तो गांव वाले तुरंत उस आग को देखकर वहां पर आ पहुंचते हैं और वहां पर आकर उन्होंने देखा कि यहाँ पर एक बैग है और बैग के अंदर एक डेड बॉडी मौजूद है और ये डेड बॉडी आग लग जाने के कारण आधे से ज्यादा जल चुकी है, लेकिन अभी भी वो आग उस बैग में लगी हुई है। तो उन्होंने तुरंत उसके ऊपर पानी डालकर उसे बुझा दिया और पुलिस के पास कॉल कर दिया कि जनाब हमें यहाँ पर कुछ एक ऐसी चीजें मिली हैं। पुलिस वाले वहां पर आ पहुंचते हैं और गांव वाले से पूछताछ करने लगते हैं कि क्या कोई व्यक्ति इसे पहचानता है। दरअसल ये लाश एक लड़की की थी, लेकिन गांव में कोई भी ऐसा मौजूद नहीं था जो कि इस लड़की को जानता हो। तो पुलिस वाले उस डेड बॉडी को अपनी हिरासत में ले लेते हैं और वहां आसपास में और लोगों से इस बारे में पूछताछ करने लगते हैं कि क्या वो इस लड़की को जानते हैं। और इसी पूछताछ के बीच उनकी नजर पड़ती है वहीं पर लगे एक सीसीटीवी कैमरे के ऊपर, जिससे उन्हें अंदाजा होने लगता है कि हो ना हो इस सीसीटीवी कैमरे से हमें थोड़ी मदद मिल सकती है। और उन लोगों ने उस सीसीटीवी कैमरे की वीडियो को देखना शुरू किया, जिससे उन लोगों को पता चलता है कि यहाँ पर लास्ट टाइम में एक स्विफ्ट डिजायर आई थी। और गांव वालों से जब पूछताछ की गई तो सभी ने मना कर दिया कि जनाब हम लोग नहीं जानते कि ये गाड़ी किसकी है, क्योंकि ये गांव में से किसी की नहीं है। तो पुलिस वालों ने उस गाड़ी का नंबर लिया और जा पहुंचते हैं उस गाड़ी के मालिक के पास। और वहां पर जाकर जब पूरी पूछताछ करनी शुरू की तो उन्होंने बताया कि हाँ जनाब, ये गाड़ी हमारी ही है, लेकिन कल रात को हम लोग इसे नहीं चला रहे थे, जबकि हमारे जान पहचान का एक पवन नाम का व्यक्ति इसे लेकर गया हुआ था। पुलिस वालों ने उन लोगों से पवन की पूरी जानकारी ली और वो लोग पवन के पास जा पहुंचते हैं और पवन से पूरी की पूरी इन्वेस्टिगेशन करने लगते हैं कि तुम गाड़ी वहां पर क्यों लेकर गए थे और जो डेड बॉडी हमें वहां से मिली है उस बैग में, उसके साथ तुम्हारा क्या रिलेशन है। तो पवन ने कुछ एक ऐसे खुलासे किए जिसे सुनकर पुलिस वालों को विश्वास नहीं हुआ कि यार पैसे के लिए कोई व्यक्ति ऐसा कैसे कर सकता है, वो भी अपनी सगी बहन के साथ। क्योंकि उसने बताया कि ये सारी चीजें उसने नहीं जबकि उसकी गर्लफ्रेंड शिखा और उसके पति मनीष ने किए हैं। पुलिस वाले मनीष को पकड़ लाते हैं और मनीष ने जब पूरी की पूरी कहानी बतानी शुरू की तो किसी को भी विश्वास नहीं हुआ कि आखिरकार कोई भाई अपनी बहन के साथ ऐसा कैसे कर सकता है। और वो पूरी कहानी ये थी कि मनीष की एक छोटी बहन मनीषा थी। मनीष अपने पिता की मृत्यु के बाद ये चाहता था कि उसके पिता ने मनीषा के नाम जो आधी प्रॉपर्टी कर रखी है वो सारी प्रॉपर्टी वो वापस उसे दे दे, लेकिन मनीषा इस बात के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। दूसरी तरफ मनीषा की माँ भी यही बात कहा करती थी कि तुम्हारी शादी कर दी जाएगी, उसके बाद तुम प्रॉपर्टी का क्या करोगी। प्रॉपर्टी वाले विवाद को लेकर मनीष और उसकी माँ हमेशा मनीषा के ऊपर दबाव बनाए रखा करते थे।
कि तुम्हें वो प्रॉपर्टी वापस मनीष के नाम कर देनी चाहिए और तुम्हारा जितना भी खर्चा वगैरह होता है वो भी तो हम ही उठाते हैं। और इस बात को लेकर इन लोगों के बीच ये झड़प इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि मनीष अपनी बहन के ऊपर कभी-कभार हाथ उठा दिया करता था। कुछ एक टाइम और बीतता है जिसके बाद मनीष की शादी शिखा नाम की एक लड़की के साथ हो जाती है। मनीषा ये बात सोचा करती थी कि आज तक ना तो उसकी माँ ने उसकी बात समझी और ना ही उसके भाई ने, लेकिन हो सकता है उसकी भाभी उसकी बातों को समझ जाए। लेकिन जैसे ही मनीष की शादी को कुछ एक दिन बीतते हैं तो मनीष की बहन मनीषा को इस बारे में पता चलता है कि उसकी भाभी शिखा का बाहर भी अफेयर चल रहा है। तो उसने अपने भाई मनीष को इस बारे में बताया और मनीष जब इस बारे में शिखा से पूछता है तो शिखा ने ये बात कही कि ये हमारी आपस में लड़ाई करवा के सारी की सारी प्रॉपर्टी हड़पने के बारे में सोच रही है। तो मनीष इस बारे में सोचना बंद कर देता है, लेकिन मनीषा को ये बात बिल्कुल भी रास नहीं आई कि उसकी भाभी बाहर भी कहीं अफेयर चलाए। मनीषा शिखा से बात करती है और शिखा ने भी साफ इनकार कर दिया कि उसका बाहर किसी के साथ अफेयर नहीं चल रहा। लेकिन मनीषा अक्सर शिखा को किसी न किसी के साथ वीडियो कॉल पर देखा करती थी। तो एक टाइम ऐसा आया जब मनीषा ने शिखा का Phone ले लिया जब वो बाहर गई हुई थी और उससे सारी की सारी डिटेल निकाल ली कि ये किससे बातें करती है। और उसकी सारी डिटेल निकाल लेने के बाद, सारी चैट निकाल लेने के बाद शिखा से ये बात कहती है कि उसको सारी की सारी बातें पता चल चुकी है कि वो किसके साथ बातें करती है। तो शिखा भी अब घबराने लगी थी और उसने पवन को ये बात बताई कि उसकी ननंद मनीषा को उनके रिलेशनशिप के बारे में पता चल चुका है। और मनीषा मनीष को कुछ बता पाती उससे पहले ही शिखा ने मनीष को ये बात कह दी कि अगर तुम्हें प्रॉपर्टी पूरी चाहिए तो तुम्हें मनीषा को रास्ते से हटाना होगा। मनीष ये बात पूछता है कि आखिरकार हम ये सब कैसे करेंगे, तो शिखा ने पवन का नाम उसके बारे में बताया कि मैं एक ऐसे बंदे को जानती हूँ जो कि हमारी इस चीज में मदद कर सकता है। और इस बात को बोलकर वो पवन को अपने घर पर बुला लेती है। मनीष को अभी भी नहीं पता था कि जिस पवन को ये यहाँ पर मनीषा को ठिकाने लगाने के लिए बुला रही है ये इसके लिए कोई अननोन नहीं जबकि इसका बॉयफ्रेंड ही है, जिसके बारे में मनीषा अक्सर मनीष को बताया करती थी। और उसके बाद टाइम आया एक नवंबर का, जब रात को मनीषा वापस अपने घर पर पहुंचती है और उस टाइम उसके घर पर मनीष, शिखा और पवन उसका इंतजार कर रहे थे। मनीषा ने जब पवन के बारे में उनसे पूछा कि आखिरकार ये कौन है, तो मनीष ने यही बात कही कि ये मेरा दोस्त है और यहाँ पर ये मुझसे मिलने के लिए आया हुआ है। और इसी तरह बातें करते करते वो लोग खाना खाने लगते हैं। लेकिन मनीषा को इस बारे में कुछ भी नहीं पता था कि उसके खाने में नशे की दवाई डाल दी गई है। और जैसे ही उसने खाना खाया वो बेहोश होकर वहीं पर गिर पड़ी। वो बेहोश हो चुकी थी और पवन पहले से ही अपनी गाड़ी लेकर वहां पर आ चुका था। तो उन तीनों ने मिलकर उसे मार डाला और उसके बाद एक सूटकेस में पैक करके वो लोग जा पहुंचते हैं noida से यूपी के बागपत। मनीषा को इन लोगों ने मार तो पहले ही डाला था।
लेकिन वहीं पर इन लोगों ने उसे ठिकाने नहीं लगाया क्योंकि उन लोगों को शक था कि हो ना हो कोई ना कोई इसे यहाँ पर पहचान लेगा और जैसे तैसे कर वो तीनों फंस जाएंगे। जिसके बाद वो noida से काफी दूर बागपत में आ पहुंचते हैं और यहाँ पर आने के बाद उस सूटकेस को खोलकर उसमें आग लगा दी गई और कुछ एक देर बाद ही उस पूरे सूटकेस ने आग पकड़ ली। तब तक सुबह का टाइम होने लगा था और मनीष ने ये बात पवन से कही कि यहाँ पर कोई आ जाए उससे पहले ही हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। लेकिन उन्हें कोई अंदाजा नहीं था कि जब वो लोग इस गांव में आए थे तो वो लोग सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में आ चुके थे। जिसके बाद वो तीनों तो वहां से चले जाते हैं, लेकिन बाद में गांव वाले यहाँ पर आते हैं और उसके बाद पुलिस वाले यहाँ पर आते हैं। मनीष से जब पुलिस वालों ने ये पूछताछ की, पुलिस वालों ने जब मनीष से ये पूछताछ करनी शुरू की कि आखिरकार उसने ये सारी चीजें क्यों की, तो उसने बताया कि मनीषा चाहती थी कि जो उनकी खानदानी प्रॉपर्टी है उसके दो हिस्से हों, लेकिन मनीष इस बात के लिए राजी नहीं था और इसी बात को लेकर उन दोनों के बीच पिछले काफी दिनों से लड़ाई चल रही थी। ये बात पता चलते ही पुलिस वालों ने उन्हें अपनी हिरासत में ले लिया और अब उनके ऊपर केस चल रहा है। वैसे दोस्तों आप लोग ही सोच कर देखिए, वो प्रॉपर्टी किस काम की जो कि एक भाई को अपनी ही बहन का कातिल बना दे। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट गुरजोत सिंह को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए offbeat podcast को सब्सक्राइब जरूर कर लें।